नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशि फल की, यानी कि मित्रों दिनांक 1 अगस्त 2022 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। सर्वप्रथम मित्रों बात करें पंचांग की, तो 1 अगस्त को मित्रों सोमवार का वार है, साथ में श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है और मित्रों पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र है और सूर्य जो है वह कर्क राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह कन्या राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिन्हें आजमाने में ना तो कोई आपको धन लगाना है और ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों इन उपायों को आजमाकर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपने माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरुजी कहते हैं कि जिंदगी सिक्के के दो पहलू की तरह होती है, कभी सुख तो कभी दुख आता ही है। मित्रों जब सुख हो तो घमंड मत करना और जब दुख हो तो थोड़ा सा सब्र जरूर करना, क्योंकि मित्रों कहते हैं कि जब तक इंसान के जीवन में सुख दुख नहीं आता है वह उसके जीवन को नहीं समझ पाता है। इसलिए जिंदगी में परिस्थितियों का बदलना बहुत जरूरी होता है। तो गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों इस समय की शुरुआत बड़ी ही शुभ रहेगी। आपको बता दें कि कुछ ऐसी परिस्थितियां भी बनेगी जिससे आपको घबराना नहीं है। साथ ही ध्यान रखिएगा कि मन मुताबिक तरीके से आपके कार्य बनेंगे और इन कार्यों को यदि लंबे समय तक टिकाए रखना है तो मेहनत भी उतनी ही करनी पड़ेगी।
सिर्फ उचित समय पर उचित निर्णय लेने की जरूरत है, क्योंकि कभी-कभी आप ज़्यादा सोच-सोच कर उस कार्य को करने में देरी कर देते हैं। और करियर संबंधित किसी समस्या का समाधान मिलने से युवाओं में उत्साह बना रहेगा और आपका आत्मविश्वास आपके व्यक्तित्व को भी निखारेगा। इसलिए मित्रों, आपको अपने आत्मविश्वास के साथ हर कार्य को करना चाहिए। विद्यार्थियों को अपनी मेहनत के अनुकूल परिणाम ना मिलने से कुछ उदासी रहेगी, तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है मित्रों कि ज़्यादा उदास स्वयं को महसूस नहीं करना है, परंतु इस बात का भी ध्यान रखें कि हिम्मत ना हारे और प्रयास करते रहें, क्योंकि कभी-कभी आप हिम्मत हारने की वजह से ही कई सारी गलतियों में फंस जाते हैं। विरोधी पक्ष आपके लिए कोई परेशानी खड़ी कर सकते हैं, तो चौकन्ना भी रहना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, वरना आप किसी षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं और जिसमें आप पूरी तरह से फंस भी सकते हैं। बिजनेस में आपकी कार्य प्रणाली बेहतर रहेगी तथा आपको मेहनत के बेहतरीन परिणाम भी हासिल होंगे। मित्रों, आपको अपनी कार्य प्रणाली बेहतर बनाने में एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगाना पड़ेगा। मशीनरी, स्टाफ आदि से जुड़ी छोटी-मोटी समस्याएं आपके लिए उठ सकती है और ऑफिस में सहयोगियों के साथ सामंजस्य बनाकर रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आप अपने लोगों के साथ मीठी बातें और मधुर संतुलन बनाकर नहीं रखेंगे तब तक आप अपने लोगों से जुड़ नहीं पाएंगे। पारिवारिक व्यवस्था मधुर बनी रहेगी, प्रेम प्रसंगों में प्रगाढ़ता आएगी। तो आपको बता दें मित्रों कि तनाव और चिंता जैसी परिस्थितियों से दूर रखें, इसका दुष्प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। और फोन कॉल अथवा मीडिया के माध्यम से कुछ नई-नई जानकारी आपको मिलेगी, कुछ नई-नई परेशानियां भी आएगी। ऐसा नहीं है मित्रों कि हमेशा फोन कॉल से सिर्फ खुशखबर ही प्राप्त हो। मित्रों का साथ, मित्रों का सहयोग आपकी हिम्मत और हौसले को बढ़ाएगा, क्योंकि जब अपनों के साथ अपने खड़े हो जाते हैं तो एक अलग ही जज्बा आपको अपने आप में देखने को मिलेगा। किसी मूल्यवान वस्तु की खरीदारी की योजना भी बनेगी, जिसमें आपको मित्रों थोड़ा खर्चा भी करना पड़ेगा। कानूनी मामलों के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही ना करें। कानूनी मामलों में आपको अपने कार्य से मतलब रखना है, वरना इसमें फंसने से आपके खुद के कार्य अधूरे रह जाएंगे। अनावश्यक खर्चों के बढ़ने से इस समय दिक्कतें आ सकती है, इसलिए अभी से अपना बजट बनाकर चलें तो उचित रहेगा। मित्रों, आपको बता दें कि केवल आप अपने कार्य से मतलब रखें, आपको किसी के भी साथ किसी भी प्रकार के लफड़े में नहीं फंसना है, ना किसी से उलझना है और ना ही किसी से अपनी बातों को योजनाओं में अमल लाना है।
अपनी गुप्त योजनाओं को किसी के भी समक्ष आपको जाहिर नहीं करना है। पिछले कुछ समय से की गई मेहनत के अनुकूल परिणाम आपको मिलने वाले हैं। पिछले कुछ समय से आपने मेहनत की थी और वह मेहनत आपके लिए कारगर साबित भी हुई। कुछ नए प्रस्ताव मिलेंगे, कुछ नई योजनाएं बनेगी, कुछ नए लोगों के साथ मेलजोल बढ़ाना आपके लिए फायदेमंद भी साबित होगा। और पार्टनरशिप संबंधित व्यवसाय में प्रत्येक गतिविधि पर नजर रखना अति आवश्यक है। पार्टनरशिप व्यवसाय में आपको ध्यान रखना है मित्रों कि ऐसी कोई भी योजना ना बनाएं जिससे आप दोनों के बीच में संबंध खराब हो, और यदि योजना बनाए भी तो दोनों एक दूसरे की राय रख लें। दाम्पत्य जीवन में स्थिति को संभालने का दायित्व आप पर ही रहेगा। तो प्रेमी प्रेमिका के बीच भावनात्मक संबंध मजबूत होंगे और गर्मी की वजह से घबराहट व थकान रह सकती है, इसलिए उचित आराम भी लेना आपके लिए आवश्यक होगा। मित्रों, आपको बता दें कि अपने किसी खास योजना को क्रियान्वित करने का यह जो समय है, यह समय बहुत अनुकूल है। इस समय में आप अपने कार्यों को आसानी से अमल कर पाएंगे। वहीं विद्यार्थियों को प्रतिस्पर्धा संबंधित कार्यों में सफलता देखने को मिलेगी और धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय अवश्य व्यतीत करें, इससे आपको मानसिक सुकून और शांति मिलेगी। मित्रों, आपको बता दें कि यह जो समय रहेगा ना, यह समय बहुत व्यवस्था से और मेहनत वाला व्यतीत होगा। आपके जीवन में व्यवस्था तो बनी ही रहेगी, लेकिन आपको मेहनत भी बहुत करनी पड़ेगी। और फोन अथवा मित्रों के साथ घूमने फिरने में अपना समय व्यर्थ ना करें। अक्सर आपने देखा गया है मित्रों कि जब आपको अपना भविष्य सुधारने का समय मिलता है तो आप उस समय को ऐसे ही गवा देते हैं। किसी पड़ोसी के साथ कहा सुनी होने जैसी स्थिति बन सकती है। और व्यवसाय में ग्रोथ पाने के लिए, व्यवसाय में बढ़ोतरी करने के लिए नई नई टेक्नोलॉजी की जानकारी रखना बहुत जरूरी है। मित्रों, पब्लिक के जो रिलेशन है आपके लिए व्यवसाय संबंधित नए स्रोत उत्पन्न कर सकते हैं। आपके लिए सरकारी नौकरी में मनोनुकूल कार्यभार आपको मिलेगा। तो आपको बता दें मित्रों कि इस वक्त केवल और केवल आप सिर्फ लाभ पर फोकस करें। जीवन में हानियां भी आएगी, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ लाभ पर ही फोकस करना है। वहीं मित्रों, पारिवारिक वातावरण खुशनुमा रहेगा और सकारात्मक रहेगा। प्रेम संबंधों में भी आपके नजदीकियां बढ़ेगी और इन नजदीकियों को आपको मिटाना होगा, नहीं तो यह नजदीकियां यदि लंबे समय तक बनी रही तो फिर आपके रिश्ते टूट सकते हैं। और अपनी क्षमता से अधिक कार्यभार अपने ऊपर बिल्कुल भी ना लें। सिर दर्द व तनाव का असर आपकी कार्य क्षमता पर पड़ सकता है, जिसकी वजह से आपके कार्य की स्थिति डगमगा सकती है।
आपको बता दें मित्रों कि प्रॉपर्टी खरीद फरोख्त संबंधित योजनाओं को इस वक्त स्थगित रखना आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि इस वक्त बिल्कुल भी योग नहीं बन रहे हैं और ना ही ग्रह इन सब चीजों के बारे में संकेत दे रहे हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि फिजूल खर्चा बिल्कुल नहीं करना है। वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। मित्रों, अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए हमारे YouTube channel को आप सभी मित्रों सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उससे दबा दीजिएगा व पास में वह घंटी भी दबाकर हमसे आप सभी अभी जुड़ जाइएगा।